अपना प्यार आप इसी तरीके से देते रहना दोस्तों। तो मैं अभी दोस्तों आपको इसे सर्व करके नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kamal Gola Doiwala YouTube channel पर। दोस्तों आज मैं बना रहा हूँ गांव की स्टाइल से खड़े मसालों द्वारा बटर chicken. तो दोस्तों उसके लिए मैंने कढ़ाई में रिफाइंड डाल दिया है, साथ ही एक तेज़पत्ता, एक चम्मच जीरा, हाफ टीस्पून साबुत धनिया, एक बड़ी इलायची, दो तीन लौंग, दो छोटी इलायची, ये सब भी दोस्तों मैंने इसके अंदर डाल दिया है। दोस्तों 10 सेकंड तक इसे हम सोटे कर लेंगे। साथ ही एक टुकड़ा दोस्तों दालचीनी का, ये भी दोस्तों हमने डाल दिया है। दोस्तों एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, वो भी आप इसके अंदर डाल दीजिए। और बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों इसे हम सोटे कर लेंगे। साथ ही दोस्तों दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, ये भी आप इसे डाल दीजिए। और डाल के दोस्तों इसे हम चला देंगे बहुत ही बढ़िया तरीके से। तो ये देखें मसाले दोस्तों हमारे हो गए हैं। तो साथ ही दोस्तों तीन प्याज मैंने ली थी, उनको मैंने लच्छेदार बना काट दिया है, वो भी इसके अंदर डाल दीजिए दोस्तों, क्योंकि आज मैं बना रहा हूँ गांव की स्टाइल में खड़े मसालों द्वारा बटर chicken दोस्तों। तो ये देखें दोस्तों प्याज हमारी बहुत अच्छे तरीके से इस समय गोल्डन ब्राउन हो रही हैं। तो आप इन्हें गैस का हाई फ्लेम करके दोस्तों भूनते रहें। दो से चार मिनट के बीच में हमारी प्याज हो जाएंगी। और दोस्तों इस समय इसके अंदर आप chicken भी घेर दीजिए। ये 800 ग्राम चिकन है दोस्तों। तो chicken और प्याज को इकट्ठे ही दोस्तों भूनना है। लगभग 10 से 12 मिनट तक दोस्तों इसे हम भूनते रहेंगे। तो आप देखिए इसको मैं अच्छे तरीके से भून रहा हूँ और chicken हमारा बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों इसमें भुनाई हो रही है। बहुत ही यूनिक रेसिपी है दोस्तों, आज गांव के तरीके से बना रहा हूँ मैं खड़े मसालों द्वारा। आज कोई भी हम मसाला पीस के नहीं हम लगा रहे हैं, सब कुछ साबुत ही दोस्तों मैं लगा रहा हूँ। इसलिए प्याज के भी मैंने लच्छे बनाए थे दोस्तों, नए तरीके से दोस्तों मैं आज इसे बना रहा हूँ। दोस्तों दो टमाटर ले लीजिए आप, उनको भी हमने बारीक चॉप कर लिया है, वो भी दोस्तों मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। और टमाटर घेर के दोस्तों इसे आप एक बार फिर चला दीजिए। जिस तरीके से दोस्तों मैं बना रहा हूँ उसी तरीके से आप रेसिपी को फॉलो करें तो बहुत ही बेहतरीन बटर chicken दोस्तों हमारा बन के रेडी होगा ये। तो दोस्तों इस समय इसके अंदर हम टू टेबल स्पून नमक हम लगा रहे हैं। नमक लगाने से दोस्तों टमाटर हमारे बहुत जल्दी हो जाएंगे। तो नमक डाल के दोस्तों इसे आप बहुत ही अच्छे तरीके से एक से दो मिनट तक हम फिर दोस्तों इसे चला देंगे, ताकि टमाटर हमारे बहुत अच्छी जल्दी तरीके से गल जाएं। बहुत ही प्यारी, बहुत ही यूनिक रेसिपी है दोस्तों, गांव की स्टाइल से खड़े मस-, मसालों द्वारा बनाएं। बहुत ही डिलीशियस बटर चिकन ये बन रहा है दोस्तों। तो आप इसको ज़रूर एक बार घर पे ट्राई करें और बहुत ज़्यादा समय भी दोस्तों इसमें नहीं लगेगा, तुरंत ही ये बन के तैयार हो जाएगा। लगभग 20 से 25 मिनट में हमारा चिकन जो है तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों अब हम लगाएंगे इसके अंदर मसाले। तो दोस्तों टू टेबल स्पून इसके अंदर में लगाए हैं रंगीन मिर्च, वन टीस्पून लाल मिर्च, वन टीस्पून धनिया पाउडर और दोस्तों वन टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने इस्तेमाल किया है हल्दी पाउडर का। दोस्तों एक चम्मच गरम मसाला वो भी मैंने लगा दिया है। और सब कुछ लगा के दोस्तों आप बहुत ही अच्छे तरीके से इसे हम भून लेंगे। लगभग दो से तीन मिनट तक दोस्तों आप सारे मसालों को डाल के बहुत अच्छे तरीके से भूनना है। अभी तक दोस्तों हमने इसके अंदर बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। आप देख रहे हैं पानी की अभी ज़रूरत महसूस नहीं हो रही है। अगर आपको हो रही हो तो आप पानी इसमें लगा सकते हैं थोड़ा सा। ये देखें दोस्तों कितने बेहतरीन तरीके से दोस्तों मसाला हमारा इस समय भुन गया है दोस्तों। ये देखें आप, बहुत ही प्यारी रेसिपी है दोस्तों, झटपट बनाएं गांव की स्टाइल से बटर चिकन। तो दोस्तों इस समय इसके अंदर हम हम दही का भी इस्तेमाल करेंगे। तो मेरे पास तो दोस्तों घर की बिल्कुल फ्रेश जमी हुई दही है, अगर बाज़ार की हो तो आप चेक कर लीजिएगा एक बार। तो दोस्तों अब चिकन हमारा बिल्कुल रेडी होने की ओर अग्रसर है। मसाले हमारे बहुत अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। तो दोस्तों दो कड़छी मैं इसके अंदर दही डाल रहा हूँ। आप दोस्तों अगर खट्टी हो तो एक ही डालना और अगर ताज़ी हो तो आप दो डाल सकते हैं। तो दही डाल के दोस्तों इसे अब हमने तीन से चार मिनट तक भूनना है दोस्तों। ये देखें दोस्तों बहुत ही प्यारी रेसिपी है दोस्तों। ऐसा डिलीशियस बटर चिकन गांव में बनता है, बहुत ही प्यारी। ये लेग पीस आज मैं लेके आया था दोस्तों। तो ये चिकन हमारा दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से इसमें भुन रहा है। और ये देखें आप चिकन बिल्कुल ऑयल भी हमारा बिल्कुल सेपरेट दोस्तों हो गया है इस समय। देखें आप कितने तर, अच्छे तरीके से हमारा बॉयल भी इसमें आ रहा है। ये देखें आप बिल्कुल ऑयल दोस्तों हमारा सेपरेट हो गया है। ये देखें तो दोस्तों अगर आपको पानी की ज़रूरत हो तो उतना पानी आप इसमें लगा सकते हैं। मैं दोस्तों ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करता तो कम ही लगाऊंगा। साथ ही दोस्तों इस समय इसके अंदर आप एक चम्मच कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके वो भी डाल दीजिए। और कसूरी मेथी डाल के दोस्तों इसे बहुत अच्छे तरीके से हम एक मिनट तक और भून देंगे। कसूरी मेथी का भी दोस्तों एक अपना ही फ्लेवर होता है, तो इसको डालने से थोड़ा टेस्ट और हमारा बढ़ जाता है। साथ ही दोस्तों तीन मैंने हरी मिर्चें ली थी, उनको भी मैंने बीच में से काट लिया है। ऑप्शनल है, अगर आपको ना पसंद हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। मैंने ये भी दोस्तों इसके अंदर डाल दी हैं। और ये देखें बिल्कुल ऑयल हमारा सेपरेट हो गया है दोस्तों। और इसे भूनते भूनते कम से कम दोस्तों बारह से पंद्रह मिनट हमें हो चुके हैं दोस्तों इस समय। और चिकन भी हमारा फिफ्टी परसेंट तक दोस्तों रेडी हो चुका है ये।
तो दोस्तों इस समय इसके अंदर मैं हाफ़ गिलास पानी का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर दोस्तों आपको ज़्यादा की ज़रूरत हो, ग्रेवी ज़्यादा बनाना चाहें तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैं तो लटपटा ही इसको बना रहा हूँ दोस्तों। तो आप दोस्तों पानी डाल के इसे बहुत अच्छे तरीके से चला दीजिए और गैस का फ्लेम इस समय दोस्तों हम हाई रखेंगे क्योंकि हमारा एक बॉयल आ जाए तो फिर दोस्तों इसको हम ढक्कन लगा देंगे और फिर ढक्कन लगा के दोस्तों हम गैस का फ्लेम सिम करेंगे। तो दोस्तों देखें बॉयल भी हमारा आ गया है। तो दोस्तों अब मैं इसके ऊपर ढक्कन लगा रहा हूँ। तो दोस्तों ढक्कन लगा के गैस का फ्लेम हम बिल्कुल सिम कर देंगे और 10 मिनट तक सिर्फ हमें इसे दोस्तों पकाना है अब। तो ये देखें दोस्तों 10 मिनट के बाद अब हम देखते हैं हमारे chicken की क्या स्थिति है। तो ये देखें दोस्तों कितना प्यारा हमारा chicken जो है बनके तैयार हो रहा है। तो एक बार दोस्तों इसे हम चला देंगे पलटे की सहायता से। दोस्तों ये देखें बहुत ही प्यारी रेसिपी है दोस्तों और बहुत जल्दी 20 से 25 मिनट में ही बनके दोस्तों रेडी हो जाएगा, बिल्कुल बेहतरीन बटर chicken. तो दोस्तों इस समय हर सब्जी की जान हरा धनिया, वो भी दोस्तों मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ, हरा धनिया भी, और साथ ही दोस्तों एक चम्मच चिकन मसाला। <clears throat> दोस्तों हमने एक चम्मच चिकन मसाला भी इसके अंदर डाल दिया है और साथ ही एक चम्मच जीरा पाउडर ये डाल के दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से इसे अब हम मिला देंगे। और आज खड़े मसालों द्वारा बनाया गया chicken दोस्तों बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये तैयार हो चुका है दोस्तों। तो एक मिनट तक दोस्तों इसे हमें इसी तरह भूनना है। ये देखें आप chicken में कितनी अच्छी तरह में भुनाई हो रही है और बहुत अच्छी तरह बॉयल भी दोस्तों इसके अंदर आ चुका है। तो दोस्तों रेसिपी अगर पसंद हो तो कमेंट करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। अपना प्यार आप इसी तरीके से मेरे को देते रहें। तो दोस्तों अब एक प्लेट ले लीजिए या बॉल ले लीजिए, जिस भी चीज़ में आप इसे सर्व करना चाहें। तो ये देखें दोस्तों कितने प्यारे लेग पीस दोस्तों आज मैंने गांव के स्टाइल से जो chicken बनाया है। तो आप दोस्तों इसी तरीके से रेसिपी को फॉलो करें। और दोस्तों गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा इसमें हम हरा धनिया और डाल देंगे। ये देखें बहुत ही लाजवाब रेसिपी है दोस्तों। तो दोस्तों आप चैनल को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। अपना प्यार इसी तरीके से देते रहें। धन्यवाद दोस्तों।